जै हिन दोस्तों प्यान सहीता में आपका स्वागत है दोस्तों 23 जुलाई 1983 को एक गनाडा एयर फ्लाइट 413 उसने उडान भरी उसके ठीक एक दिन पहले यह प्लेन टॉरंटो से एड्मेंटन गया था जहाँ पर इसका रेगुलर मेंटिनेंस चेक अप हुआ यहाँ पर सभी फ्लाइट मेंबर की जूटी बीच एक्सचेंज हुई प्लेन के कप्तान रॉवर्ट प्यर्सन जिनके पास 15-14 घंटे तक प्लेन उडाने का अनुवब था जानकरी के लिए आपको बता दें कि एविएशन का अनुवब घंटों में मेजर किया जाता है प्लेन में प्लाइट के अलावा बहुत से और भी लोग होते हैं जो प्लेन उडाने में महत्कून भूमी करने भाते हैं और उन में से एक थे प्लेन के फर्स्ट आफिसर मॉरिस कुईंटर उनके पास भी फ्लाइट उनाने का साथ यार गंटों का अनुवब था वे समय था जब कनाडा अपने प्लेनों में पुराने मेजरमेंट सिस्टम इंपीरियल इमिट के बदले नए मैट्रिक सिस्टम में खुद को अपग्रेड कर रहा था और यहीं अपग्रेड प्रॉसेस में दुरगटना का मूल कारान छुपा हुआ था जैसे आज दुनियावर के सभी देशों में ऐसी ही यूनिट मेट्रिक सिस्टम का इस्तिमाल होता है ठीक उसी तहें सन 1983 में कैनेडियन एविएशन इंडेस्टी अपने सभी 767 मॉडल के प्लेन के फ्यूल मैनेजमेंट के लिए मैट्रिक सिस्टम को इस्तिमाल करना शुरू किया जबकि और दूसरे मॉडलों के प्लेन में प्राने इंपिरियल इमिट सिस्टम का ही इस्तिमाल हो रहा था फ्लाइट 143 भी 767 मॉडल का ही एक प्लेन था 23 जुलाई की सुभे प्लेन टेक आफ के बस कुछी घंटों पहले रिफ्यूलिंग टीम को 22-300 किलोग्राम फ्यूल भरने को कहा गया लेकिन इस प्लेन के नए होने की बज़े से शायदी इसमें नया मैट्रिक सिस्टम अपग्रेड हुआ या सोचकर रिफ्यूलिंग टीम ने 22-300 केजी की जगे 22-300 पॉंट फ्यूल भर दिया फ्यूल का यह लेवल जुरस से केबल आधा ही था किसी भी प्लेन के टेक आफ से पहले उसके प्लेट की है जिम्मेदारी बनती है कि प्लेन के फ्यूल लेवल को चेक करना चाहिए और बाकी जरूरी चार्च परताल करना चाहिए और ठीक इसी जगे पाइलेट ने अपनी जिम्मेदारी को नजर अंदाज कर दिया उन्होंने बिना फ्यूल लेवल को चेक किये रिफ्यूलिंग टीम को कन्फरिम करके प्लेन को टेक आफ कर दिया अब प्लेन 61 जारतियों को लेकर एड्मेंटन एरपोर्ट से मौन्ट्रियार की और रवाना हुआ उस दिन आस्मान बिल्कुल साफ था और देखकर ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा था कि बहुत ही चल्दी कुछ बुरा होने बाला है वीच रास्ते में करीब 41 जार फिट की उचाई पर कप्तान को एक सिंग्नल मिला उन्होंने देखा कि प्लेन का लेप इंजन बंद हो गया है उसी समय कप्तान और फर्ष्ट ऑफिसर ने तुरंट प्लेन को सबसे नजदी की एक्टिव एरपोर्ट विनी पैक पे लेंड करने का निर्णे लिया लेकिन उसी समय राइट साइड की इंजन ने भी काम करना बंद कर दिया स्विस्टेशन को काबू में लाने के लिए फर्ष्ट ऑफिसर ने उस प्लेन का गाइड मेन खोला और बतकिस्मती से वहाँ पर इस प्रकार की प्रस्तिती में क्या किया जाए उसके बारे में कोई चानकारी नहीं थी अब प्लेन के कप्तान ने अपनी जिंदगी के अनुवाओं का सहरा लेकर प्लेन को 400 किलो मीटर पती घंटे की रवतार से सीरियस लेडनिंग कराने का फैंसला किया और उसकी तैयारी शुरू की लेकिन प्लेन में जो टर्माइन घंटा है उसी के कार प्लेन के अंदर और कॉक्पिट में इलेक्ट्रिक सिटी जनरेट हो कर सप्लाई होती है लेकिन इंजन के बंध होने की बज़े से टर्माइन ने भी घूमना बंध कर दिया जिसके चलते सारे मॉनिट्रिंग सिस्टम बंध हो गए और सिर्फ कुछ एनालोग सिस्टम ही काम कर पा रहे थे लेकिन प्लेन में एलेक्ट्रिक सिटी ना होने के कार प्लेन का वर्टिकल स्पीट इंडिकेटर और एल्टिटूट इंडिकेटर बंध हो गया जिससे तब प्लेन कितनी उचाई पर है और कितनी तेजी से नीचे की और जारा है यह जानने का सभी रास्ते बंध हो चुके थे उस बक्त फर्स्ट ओफिसर कैलकुलेट करके है देख रहा था कि प्लेन 400 किलोमीटर पती घंटे की रफ़तार से निर्धारित किये गए गिनी पैक एरपोर्ट पर पहुंच पाएगा या नहीं कैलकुलेशन के हिसाब से वो काफी तेजी से नीचे चा रहा था लेकिन आगे उतना नहीं भढ़ पा रहा था उसकी बज़े से वे एमरजेंसी स्पोर्ट पर भी नहीं पहुंच सकता तभी फर्स्ट ओफिसर मॉर्स कुिंटल को उनके ट्रेनिंग सेंटर एर बेस गिमी की यादाई जो की पासी में था उन्होंने प्लेन को वहाँ परी सुपर सीरियस लेंडिंग करने की तयारी शुरू कर दी लेकिन बहस बात से अंजान थे वहाँ पर अब एर बेस की जगे रेसिंग ट्रेक को बना दिया गया है और उस समय वहाँ पर रेस चल रही थी जिसके कार पूरा स्टेडियम और्डियन्स से भरा हुआ था तब तक पियर्शन उस 143 प्लेन को किनी एर बेस पर रेसिंग ट्रेक पर ही लेंड कराने लगे खुश किस्मती से तब वहाँ पर रेसिंग ट्रेक खाली था कप्तान ने प्लेन के लेंडिंग गेर को ग्रेवटी ट्रॉप की मदश से बहान निकाला लेकिन प्लेन का फ्रेंट भील वे ग्रेवटी ट्रॉप के बाद ठीक से लॉक नहीं हुआ और प्लेन रन्वे पर टच करते ही कप्तान ने पूरे फोर्स के साथ ब्रेक को दवाया जिसकी बजह से फ्रेंट भील वापस अंदर चला गया और प्लेन के आगे का हिस्सा जमीन से चट अगराया और फिर जमीन में फिसकता चला गया जिसके कारण प्लेन की स्पीड कम हो गई जिससे लेंडिंग गेर टूटके प्लेन रुक गया सिंगनल मिलने के बाद सिर्फ 17 मिनिट में ही प्लेन को सेफली लेंड करवाया गया प्लेन के अंदर सभी यात्री भी सुरक्षित थे और किसी भी यात्री और क्रू मेंबर को ज्यादा चोट नहीं आई पर बिना फ्यूल लेवल को चेक किये प्लेन को टेक आफ करने के लिए कप्तान को छे महीने के लिए सर्विस से डिसमिस कर दिया गया और फर्स आफिसर को दो बीक के लिए सस्पेंड कर दिया गया लेकिन उनकी आउटिस्टेंडिंग एरमेंशिफ की बज़े से उन्हें सम्मानेद भी किया गया और बाद में उन्होंने अपनी सर्विस को चारी रखा लेकिन आखिर वो 17 मिनट का समय जो प्लेन के अंदर नहने वाले यात्यों ने कुजारा उसे कोई भी जिंदगी बर तक भूल नहीं पाया लेकिन उस प्रस्तिती में प्लेन के कप्तान और फ़स्ट ऑफिसर ने जिस थंडे दमाग से एतनी कठिन प्रस्तिती को हैंडिल किया उससे हमें कुछ सीखना चाहिए कैसे लाश्ट मिनट तक भिना घवराए हमें किसी भी प्रस्तिती में डटे रहना चाहिए मैं उम्बीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ जानने और सीखने को जरूर मिला होगा तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए जान सहीता चैनल को देखते रहने के लिए सस्क्राइब और बेल आइकोन पर क्लिक कीजिए अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में नमस्कार